नमस्कार दोस्तों मैं हम नीरज और आपकी अपनी 35 हमें स्वागत है इस वीडियो में हम लोग Decomposition of Transfer Functions के बारे में बात करेंगे इस पिछले वीडियो में हम लोगों ने जो है डियरेक्ट मेतफ़ड के बारे मिपात किया एक आउटपट जो है वो दूसरे के लिए क्या होता है इन्पुट होता है तो ऐसा ही कुछ खेंप्ट यहां पर भी उसकिया जाएगा एक लिखा कि अब डिखा कि अब डिखा किए अब ट्रांसफर फंक्शन इस इन ट्रैक्ट फैक्टर्ट फॉर्म थेन के कंपोजिशन इस Then draw the transfer function of each part and combine the parts by unity transmittance insert between each SVD. SVD का मतलब आपनों पिछले वीडियो में भी हम लोग ने डिसक्रस किया था, state variable diagram. अब उसके लिए हम लोग ने एक question ले लिया है ये और इसका हम लोग fraction कर लेंगे. तो fraction करेंगे तो denominator तो already आपका numerator देखेंगे तो s plus 6 है, denominator को हम लोग दोनों रूट्स निकालके s plus 3 plus s plus 2 कर लेंगे. और इसमें हम लोग पहले माल लेंगे g1 और एक को दूसरी को g2 और g1 को देखें क्या किया गया है? उपर नीचे qs से multiply कर लिया गया है. और उससे पहले हमने क्या किया है? उपर नीचे s से divide किया है. जब divide करोगे तो 1 plus 3 s to the power minus 1 आजाएगा denominator में, denominator में 1 plus 6 s to the power minus 1. अब उसके बाद जो है यहाँ पर ys और us दोनों को अलग अलग लिख लिया है. ठीक है? दोनों में qs का form है. फिर qs की value जो है हम इस वाले equation से calculate कर लेंगे. तो qs यहाँ multiply कर लोगो तो क्या जाएगा? us minus 3 into s to the power minus 1 into qs. उसके बाद जो है, इसका svd बना लिया गया है. तो यह equation क्या कहती है? यह equation कहती है कि हमें अगर qs चाहिए तो उसमें us minus 3 times 3 into s to the power minus 1 into qs चाहिए. तो qs यह हमको मिल रहा है. देखें. और इसमें s to the power minus 1 आगे कर लिया, तो यहाँ पर हमको क्या मिल जाएगा? यहाँ पर हमें मिल जाएगा s to the power minus 1 into qs. यह मिल गया. अब उसको 3 times multiply कर लिया. क्या माइनस है, तो माइनस 3 लिख लिया. तो यह हमको exactly qs की value मिल जाएगे, जो कि इस expression में लिखिये हुई है. ठीक है? अब उसके बाद जो है, इसी में हम आगे बात करें, तो ys की बात होगी. तो ys क्या कहता है? ys यह कह रहा है, इस हिसे में, कि ys जो है qs, अगर आप इसी को थोड़ा expand करेंगे, तो आज आएगा qs plus 6 s to the power minus 1 into qs. तो यह कह रहा है कि qs होना चाहिए, यह हमारा क्या है? एक तरफ से कह सकते हैं? यह तो 6 into s to the power minus 1 into qs है, उसमें 6 से multiply कर देंगे, तो हमें मिल जाएगा. और इन दोनों को जोड़ेंगे, तो यह expression हमें मिलेगा. तो आप पिछले वीडियो में भी अगर ध्यान से देखेंगे, कि जितना भी आपका denominator वाला term है, उसमें हमेशा feedback में रहता है, और numerator वाला term हमेशा forward path में रहता है, और feedback वाले path में हमेशा negative sign के साथ में रहता है, यह चीज आपको ज़रूर ध्यान लखना है, यह आपको help करेगी. अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग g2 की, g2 का मतलब यह जो हमने अलग-अलग माना था, 1 upon s plus 2 यह हमारा है g2, तो इसमें भी again वही same process है, नीचे 1 upon s, यह कहा सकते हैं कि s से हमनों divide कर देंगे, तो यह आजाग s to the power minus 1 और यह आगया 1 plus 2 s to the power minus 1 और उपर नीचे qs से multiply कर लिया, फिर यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, ys is equal to s to the power minus 1 into qs और us is equal to, फिर से यह denominator वाला term, 1 plus 2 s to the power minus 1 into qs, फिर यहां से हम qs निकाल लेंग qs, फिर इसका हम लोग svd बनाएंगे, svd यह देखिए, तो सबसे पहले qs की value, तो qs is equal to क्या हो गया, us, us one times है, minus 2 s to the power minus 1 into qs, तो देखिए, यहाँ पर 2 s to the power minus 1 करने के लिए, obvious से बात है, हमको यहाँ पर s to the power minus 1 आना चाहिए, तो एक बार integrate करेंगे, और उसमें माइनस 2 स मिल जाएगी, और यहाँ पर आप ys की बात करें, तो s to the power minus 1 into qs है, तो यह हमको यह value यहाँ पर मिल जाएगी, जो कि यहाँ already हमको दिख रही है, अब क्या करेंगे, दोनों expression को आपस में combine कर देंगे, और उसके लिए क्या कहा है, कि एक का output जो है, दूसरे के लिए input है, तो यहाँ पर 1 का use किया गया है, ठीक है, तो यह हमारा x1 मान लेते हैं, और यह हम इसको मान लेते हैं, x2, तो अब वेसे बाते, यह और x1 है, तो इसको integrate किया है, तब हमें x1 मिला है, तो यहाँ नहीं कि x1 dot होगा, वैसे यह x2 है, तो यह हमारा x2 dot होगा, अब हम यहाँ पर x1 dot और X2 dot दोनों की equation जो है इस SVD की मदद से हमें मिल जाएगी तो X1 dot की value क्या दिखा रहा है यह कह रहा है कि यह जो expression है this यह expression का मतलब क्या है यहाँ पर ध्यान से देखिए तो आपको यहाँ पर मिलेगा यहाँ पर ध्यान से देखिए तो आपको पहले तो यह वाला input आ रहा है तो यह कितना है 2 minus 2 into X1 minus 2 into X1 minus 2 into X1 हो गया plus देखिए यहाँ X2 dot से आ रही है value तो 1 times तो यहाँ पर आ गया हम लोग X2 dot की तो X2 dot को अगर आप ध्यान से देखिए तो पहले तो यहाँ पर U आ रहा है तो यह हमने U लिख लिया है उसके बाद दूसरा का आ रहा है X2 से आ रहा है minus 3 times तो minus 3 X2 लिख लिया अब इनको जो है अगर हम simplified form में लिखने का मतलब है कि इसको arrange करके लिख लिख लिए पहले X1 X2 फिर आप जो है जो हमारा input है UT उसको अलग लिख लिख लिए और एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान देनी है यहाँ हमको दिख रहा है X2 dot तो dot तो हमें नहीं रखना है यहाँ पर X1 X2 के terms में रखना है और X2 की value यह है तो उपर उठा के यहाँ रख दिया जाएगा तो और कुछ करना नहीं है exact value जो आपको यहाँ पर मिल जाएगी देखिए मैंने यहाँ value पुट कर दिया है यहाँ से X2 की value यहाँ पर पुट कर रही है तो आप देखेंगे तो 2 X1 minus के यहाँ रहे गई और यहाँ minus 3 X2 आएगा यहाँ plus 6 X2 है तो cut के कितना आ जाएगा plus 3 X2 आ जाएगा plus U आपको यहा यहाँ पर क्या करना है इनको जो है matrix के form में represent कर देना है तो matrix के form में represent करेंगे तो यहाँ minus 2 यहाँ पर plus 3 आ जाएगा और यहाँ पर क्या है X1 का term 0 है तो 0 minus 3 आ गया X1 X2 प्लस दोनों में U और U आपको यहाँ पर दिख रहा है तो 1 into 1 कर लिया Output आप देखेंगे तो Output equation क्या मिल रही है? Output equation जो है X1 के बराबर है आप ध्यान से देखिए Y is equal to क्या है आपका X1 है Y is equal to X1 है तो क्या लिखने सकते है हम लोग X1 plus 0 X2 इसलिए यहाँ पर 1,0 X1 into X2 तो इस तरीके से जो है हम लोग cascade decomposition भी हम लोग किसी भी transfer function का कर सकते हैं तो आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगे अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेर करें और अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद